महज सौ रुपए के स्टाम्प पर पावर ऑफ अटार्नी कर करोड़ों रुपए की जमीन खरीदने बेचने का खेल अब खत्म हो गया है, जिसकी आड़ में भोले भाले किसानों को मूर्ख बनाया जाता था, उनको ठगा जाता था। दोस्तों, पावर ऑफ अटार्नी अथवा मुख्तारनामा आम आखिर है क्या, सबसे पहले हम इसको जान लेते हैं। दोस्तों, पावर ऑफ अटार्नी या मुख्तारनामा आम एक ऐसी प्रक्रिया है जिस प्रक्रिया के तहत आप अपने सभी अधिकार किसी दूसरे व्यक्ति को दे सकते हैं। अगर इसको हम थोड़ा और सरल शब्दों में समझें तो मान लीजिए कोई प्रॉपर्टी है, कोई मकान, दुकान, जमीन या कोई भूखंड है, कोई प्रॉपर्टी है जिस पर आपके सभी अधिकार हैं। जैसे उस प्रॉपर्टी में, उस जमीन में, उस भूखंड में रहने का अधिकार, उसमें निर्माण कराने का अधिकार, उसकी मरम्मत कराने का अधिकार, उसमें रंगाई पुताई कराने का अधिकार, उसको किराए पर देने का अधिकार, उस पर लोन लेने का अधिकार, यहाँ तक उसको बेचने का अधिकार, ये सभी अधिकार आपको अपनी प्रॉपर्टी पर, अपनी संपत्ति पर प्राप्त हैं। और ये सभी अधिकार अगर आप किसी दूसरे व्यक्ति को देना चाहते हैं तो पावर ऑफ अटार्नी या मुख्तारनामा आम की प्रक्रिया से दूसरे व्यक्ति को यह सभी अधिकार दे सकते हैं। दोस्तों, आमतौर पर पावर ऑफ अटार्नी या मुख्तारनामा आम को रजिस्टर्ड कराना अथवा पंजीकरण कराना अनिवार्य नहीं है। यह प्रक्रिया पहले मात्र सौ रुपये के स्टाम्प पर हो जाया करती थी, जिसका दुरुपयोग करके भोले भाले किसानों को ठगा जाता था, भोले भाले किसानों को मूर्ख बनाया जाता था, उनके साथ ठगी की जाती थी, कई बिल्डरों द्वारा उनके साथ धोखाधड़ी की जाती थी। जो बिल्डर होते थे वह किसानों से किसान की जो जमीन होती थी उसका रेट देकर सौ रुपये के स्टाम्प पर बेचने का अधिकार ले लेते थे और उसके बाद जमीन को डेवलप करके और उसको भूखंडों में काट कर जो रजिस्ट्री होती थी वह किसान से ही करवाते थे। इसके एवज में बिल्डरों को कई गुना मुनाफा होता था, लेकिन वहीं पर जो रजिस्ट्री होती थी वह किसान और खरीदार के बीच होती थी, जिसके चलते इनकम टैक्स की नोटिस डायरेक्ट किसान के पास आती थी। इससे लाखों की संख्या में किसान बिना मुनाफा कमाए इनकम टैक्स के दायरे में आ गए। इस सब बातों को मद्देनजर रखते हुए अब कोई अगर पारिवारिक सदस्य आपस में चल अचल संपत्ति बेचता है या अपना कोई अधिकार किसी दूसरे व्यक्ति को देता है तो सिर्फ पाँच हजार की स्टाम्प ड्यूटी लगेगी। इसके अतिरिक्त अगर कोई पारिवारिक सदस्य नहीं हुआ जिससे आपके रक्त के संबंध नहीं है, किसी दूसरे व्यक्ति को पावर ऑफ अटार्नी कर रहे हैं या जमीन बेच रहे हैं तो पूरा स्टाम्प पे करना होगा। वही अगर आप बेचने का अधिकार नहीं दे रहे हैं तो पूर्व की भांति सौ रुपये के स्टाम्प पर पावर ऑफ अटार्नी या मुख्तारनामा आम करवा सकेंगे। तो दोस्तों, जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। पावर ऑफ अटार्नी या मुख्तारनामा आम से संबंधित अगर कोई क्वेश्चन आपके मन में उत्पन्न हो रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। ये कानून से रिलेटेड किसी भी टॉपिक पर कोई वीडियो पाना चाहते हैं तो भी आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आप हमारा चैनल Pradeep Legal Help पहली बार देख रहे हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारे द्वारा अपलोड किए गए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। ये तो कोई मित्र फोन कॉल के जरिए पर्सनली हमसे कानूनी परामर्श लेना चाहता है तो स्क्रीन पर दिख रहे व्हाट्सएप नंबर के माध्यम से हमसे समय ले सकता है। तक के लिए देखते रहिए आपका अपना फेवरेट पसंदीदा YouTube channel Pradeep legal help. मैं आपका मित्र Pradeep Gaur advocate YouTube channel Pradeep legal help से विनम्रता के साथ धन्यवाद।